हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं मेष राशि के बारे में जानकारी दूंगा। एक बहुत बड़ा बदलाव, परिवर्तन होने वाला है। गुरु अब वक्री होने वाला है और गुरु मेष राशि में ही वक्री होगा। ऐसी स्थिति में मेष राशि वालों की क्या स्थिति रहेगी? गुरु कब वक्री होने वाला है? दिनांक 4 सितंबर 2023 को, और यह 31 दिसंबर 2023 तक वक्री रहेगा। 118 दिनों तक गुरु वक्री रहेगा, तो इसका मेष राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस विषय पर आज बात करेंगे। तो आपकी जन्म की राशि मेष राशि है तो आप ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखें। और वक्री गुरु मेष राशि में ही होगा तो मेष राशि वालों को क्या-क्या बहुत श्रेष्ठ उत्तम लाभ मिल सकते हैं, क्या चमत्कारिक परिणाम इसका आ सकता है, आपके जीवन में क्या बदलाव इन 4 महीनों में हो सकता है। बहुत बड़ी बात तो यह है कि अब राहु भी मेष राशि से उतरने वाला है और वह उतर जाएगा दिनांक 30 अक्टूबर को। तो आगे फिर नवंबर का महीना भी है, दिसंबर का महीना भी है, तो आगे स्थिति में और ज़्यादा अच्छी स्थितियां बन सकती है। यदि इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे तो एक लाभ वाली स्थिति आपके लिए बन रही है, अच्छा योग बन रहा है। आपकी राशि पर ही गुरु का गोचर भी चल रहा है और वक्री होने से भी इसके लाभ मिलते हैं। इसको आज जान पाएंगे यदि पूरा वीडियो ध्यान से देखेंगे। तो दिनांक 4 सितंबर 2023 को रात्रि सात बजकर सैंतालीस मिनट के लगभग यह स्थिति गुरु की बदलने वाली है। गुरु वहाँ पर, राशि तो मेष ही रहेगी, मेष राशि पर ही गुरु का गोचर रहेगा, लेकिन वक्री हो जाएगा। और यह स्थिति चलेगी 31 दिसंबर 2023। 31 दिसंबर को रात्रि 9:30 बजे तक यह स्थिति चलेगी। तो 118 दिन है, मेष राशि पर गुरु चल रहा है। ऐसी स्थिति में मित्र राशि पर ही गुरु का गोचर है। हालांकि साथ में राहु भी है, लेकिन राहु भी अब उतरने वाला है। तो राहु का कष्ट, राहु से मिलने वाला कष्ट अब नहीं मिलेगा। और गुरु वक्री होगा तो क्या लाभ मिलेगा? हालांकि शनि की भी दृष्टि है गुरु पर, लेकिन फिर भी लाभ मिलेगा। यह गुरु की स्थिति जो वक्री वाली स्थिति है, काफ़ी बलवान स्थिति रहेगी 4 सितंबर से 31 दिसंबर तक। तो सबसे पहली और प्रमुख बात तो यह है कि मन में स्थिरता रहेगी या मस्तिष्क में स्थिरता अब आने वाली है। जो भी विचार करेंगे अब उसमें ज़्यादा बदलाव वाली स्थिति नहीं रहेगी, साहस की वृद्धि होगी। यह गुरु जो मेष राशि पर ही वक्री होने वाला है और आपकी जन्म की राशि भी मेष है। इस स्थिति को हम चंद्र कुंडली से देखते हैं, गोचर वाली जो स्थिति है, क्योंकि गोचर की स्थिति है, गोचर अर्थात वर्तमान में गुरु की स्थिति या किसी भी ग्रह की जो वर्तमान स्थिति जो होती है, जिस राशि पर वह चलायमान है, उस स्थिति को गोचर स्थिति कहते हैं। तो साहस की वृद्धि होगी। सबसे बड़ी बात, नौकरी में अगर बदलाव करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी स्थिति बन रही है और नई नौकरी के योग भी अब बनने वाले हैं। विदेश योग, विदेश में लाभ या दूर स्थान पर यात्रा, इस प्रकार का योग भी गुरु से बनने वाला है। व्यापार में भी कोई शुभ बदलाव वाली स्थिति या कोई अच्छा बदलाव अब आप कर सकते हैं। और विशेष बात तो यह है कि 30 अक्टूबर के बाद तो आप कर ही सकते हैं, योग भी बनेंगे। जैसे ही राहु उतरेगा मेष राशि से और अच्छी स्थितियां शुरू हो जाएगी। हालांकि इस सितंबर से ही स्थितियां पॉजिटिव ही रहेगी, क्योंकि राहु के बारे में कहा है कि पहले से ही अपने शुभ प्रभाव देने शुरू कर देता है। तीन महीने पहले से ही राहु शुभ प्रभाव नहीं देगा, लेकिन उस राशि से या उस राशि पर जो उसके अशुभ प्रभाव हैं वे समाप्त होने शुरू हो जाते हैं। तो गुरु के शुभ फल मिलेंगे, रुके काम अब पूरे होने वाले हैं। काफ़ी समय से जो काम रुका हुआ था, इन चार महीनों में वह काम शुरू हो सकता है, इसलिए ध्यान देवें। मेष राशि है तो कोई भी बाधा आ रही है, कोई भी समस्या आ रही है तो वह अब समाप्त होने वाली है। और सबसे बड़ी बात, कोई मानसिक चिंता है, मस्तिष्क में कोई विचार है तो उससे मुक्ति मिलने वाली है, वह चिंता होगी दूर। व्यापार में भी रुचि रहेगी, नया कोई व्यापार भी शुरू कर सकते हैं, या नौकरी काफ़ी समय से आप कर रहे हैं तो अब व्यापार का भी विचार आपका बन सकता है। शेयर से संबंधित अगर कोई जानकारी है आपको और शेयर बाजार का कोई काम करते हैं, यदि करते हैं तो आपको लाभ इस समय में अवश्य मिलेगा। हाँ, जिनको जानकारी नहीं है उनको शेयर मार्केट में रिस्क नहीं लेना चाहिए, लेकिन जो जानकार हैं और पहले से ही इस फील्ड में हैं, मेष राशि है तो लाभ इस समय में मिल सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में भी कोई समस्या है, कोई दुविधा है, कोई बाधा आ रही है तो वह भी अब होगी दूर। संतान का भी लाभ मिलेगा। ऐसी बहनें हैं जिनको संतान नहीं हो रही, कोई समस्या है तो इस वक्री गुरु से भी उनको लाभ मिलेगा, संतान का सुख भी मिलेगा। संतान भी कोई अच्छा काम इस समय में अवश्य करेगी। बुद्धि से भी आपको लाभ मिलेगा। बुद्धि में ऐसे विचार आएंगे अच्छे, और उनसे बुद्धि के विचारों से या बुद्धि में जो विचार आएगा उसको लेकर कोई काम करेंगे और उसमें लाभ वाली स्थिति रहेगी। भाग्य का भी लाभ मिलेगा, क्योंकि इस गुरु की दृष्टि भी है पंचम पर, सप्तम पर, भाग्य स्थान पर। तो धर्म में रुचि रहेगी, धार्मिक स्वभाव रहेगा और उच्च शिक्षा के क्षेत्र में कोई नई स्थिति बन सकती है, कोई नई शिक्षा आप ग्रहण कर सकते हैं, कोई पढ़ाई शुरू कर सकते हैं, कोई नया कंपटीशन एग्ज़ाम आप देना शुरू कर सकते हैं या उसकी तैयारी कर सकते हैं, इस प्रकार का योग बन रहा है। संघर्ष में अब थोड़ी सी भी कमी ना करें, क्योंकि जैसे ही गुरु वक्री होगा चार सितंबर से, ऐसी स्थिति में बहुत अच्छे अच्छे काम आपके सामने आएंगे, बहुत अच्छी स्थितियां बनेगी। थोड़ा सा भी आलस किया तो फिर वहाँ पर समय निकल जाएगा। इसलिए संघर्ष में किसी प्रकार की कमी अब ना करें। अगर मेष राशि है तो थोड़ा सा गुस्सा, चिड़चिड़ापन तीस अक्टूबर तक जरूर रह सकता है, लेकिन अगर आप सरकारी नौकरी का प्रयास कर रहे हैं तब भी यह समय आपके लिए अच्छा रहेगा। कुंडली में अच्छे योग हैं तो और विशेष लाभ उनको मिलेंगे। सभी को तो नहीं कह सकते, लेकिन जिनकी कुंडली में सूर्य की स्थिति अच्छी है, दशम भाव के स्वामी की स्थिति अच्छी है, तो इस वक्री गुरु की इस स्थिति से चार सितंबर से लेकर इकतीस दिसंबर के बीच में ये वक्री गुरु जो रहेगा, इससे मेष राशि वालों को सरकारी नौकरी के मामले में भी लाभ वाली स्थिति रहेगी। और सबसे बड़ी बात, विवाह का योग बनेगा, विवाह का रिश्ता आना, इन चार महीनों में विवाह रिश्ता पक्का होना बहुत अच्छी स्थिति बन रही है। एक सौ अठारह दिन अधिक से अधिक लाभ उठाएं। मेष राशि वाले जितने भी जातक हैं, कहीं से रिश्ता आएगा, बातचीत होगी और रिश्ता पक्का भी हो जाएगा, इसलिए ध्यान देना। दाम्पत्य में किसी प्रकार का विवाद चल रहा है, पत्नी से या पति से विवाद चल रहा है, तो उसमें भी कमी आएगी। तीस अक्टूबर के बाद तो विशेष कमी आएगी, इसलिए थोड़ा संयम रखें, धैर्य रखें, प्रेम बनाए रखें, अच्छी स्थिति होगी। और सबसे बड़ी बात, गुरु वक्री रहेगा, साहस भी बढ़ेगा, शक्ति भी बढ़ेगी। तो ऐसी स्थिति में किसी प्रकार का गर्व और अहंकार इन चार महीनों में ना करें, इस बात पर ध्यान जरूर दें। तो लाभ वाली काफ़ी अच्छी स्थितियां बन रही है। यदि मेष राशि है तो वक्री गुरु अब आने वाला है चार सितंबर को, और यह एक सौ अठारह दिनों तक, यूँ मानकर चलें चार महीनों तक रहेगा। सितंबर पूरा, अक्टूबर पूरा, नवंबर पूरा, दिसंबर पूरा। अधिक से अधिक इस समय का लाभ उठाएं। और वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।